हाय फ्रेंड्स, welcome है आपका अपने चैनल पर। I hope आप सब खुश होंगे, मंगलमय होंगे। आप मेरा फ़ोटो देखकर ही समझ गए होंगे कि आज हमारा कौन सा विषय है। आइए आज हम बात करेंगे महात्मा गांधी जी के बारे में। महात्मा गांधी जी का पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी था। इन्हें अक्सर राष्ट्रपिता कहा जाता था। एक ऐसे नेता थे जिन्होंने ब्रिटिश शासन से भारत की आज़ादी के लिए लड़ाई लड़ी थी। वे अहिंसा में विश्वास करते थे। हर साल 2 अक्टूबर को महात्मा गांधी जी के जन्म दिवस को भारत को आज़ाद करवाने में उनके प्रयासों के सम्मान में गांधी जयंती के रूप में मनाया जाता है। महात्मा गांधी जी पर लघु निबंध। रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने सबसे पहले गांधी जी को महात्मा कहा था, जिसका संस्कृत में अर्थ महान आत्मा। उनके बुद्धिमान विचारों और विश्वासों के कारण लोग उनका सम्मान करते थे और उन्हें महात्मा गांधी कहते थे। देश के प्रति उनका समर्पण और अपने विचारों को वास्तविकता में बदलने के उनके प्रयासों से दुनिया भर के भारतीय उन पर गर्व करते हैं। महात्मा गांधी जी की जीवनी के अनुसार उनका जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनसत्तर को पोरबंदर में हुआ था, जो वर्तमान भारतीय राज्य गुजरात का एक तटीय शहर है। वे एक हिंदू परिवार में पले बड़े हैं और साधारण शाकाहारी भोजन खाते थे। उनके पिताजी करमचंद उत्तमचंद गांधी पोरबंदर राज्य के एक महत्वपूर्ण नेता थे। दक्षिण अफ्रीका में वे शांतिपूर्वक विरोध आंदोलन का नेतृत्व करने वाले पहले व्यक्ति थे, जो उन्होंने अन्य प्रदर्शनकारियों से अलग करता था। महात्मा गांधी ने सत्याग्रह का विचार भी पेश किया, जो अन्याय का विरोध करने का एक अहिंसात्मक तरीका है। उन्होंने अपने जीवन के 20 साल दक्षिण अफ्रीका में भेदभाव से लड़ने में समर्पित कर दिए। अहिंसा के उनके विचार, जिसका अर्थ है किसी को चोट न पहुंचाने की, दुनिया भर में कई प्रभावशाली लोगों ने व्यापक रूप से प्रशंसा की और उनका अनुसरण किया। वह एक अमान्य व्यक्ति बन गए, जिन्हें किसी भी परिस्थिति में पराजय नहीं किया जा सकता। महात्मा गांधी ने खादी या जूट जैसे कपड़ों के उपयोग को प्रोत्साहित करने के लिए खादी आंदोलन की शुरुआत की। यह आंदोलन बड़े असहयोग आंदोलन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, जिसमें भारतीय वस्तुओं की वकालत की और विदेशी वस्तुओं का हतोत्साहन किया। गांधी ने कृषि का पुरजोर समर्थन किया और लोगों को खेती में शामिल होने के लिए प्रोत्साहित किया। उन्होंने भारतीयों को शारीरिक श्रम अपनाने के लिए प्रेरित किया और आत्मनिर्भर पर ज़ोर दिया। उन्होंने अपनी ज़रूरतों को पूरा करने और सादा जीवन जीने का आग्रह किया। उन्होंने विदेशी वस्तुओं पर निर्भर कम करने और भारतीयों के बीच स्वदेशी उत्पादकों को बढ़ान, बढ़ावा देने के लिए चरख का उपयोग करके सूत कपड़ा बुना, बुनना शुरू किया। भारतीयों की आज़ादी की लड़ाई के दौर में गांधी जी को अपने अनुयायियों के साथ कई बार जेल जाना पड़ा। लेकिन उनका मुख्य उद्देश्य हमेशा अपनी मातृभूमि की आज़ादी ही रहा। जेल में रहने के बावजूद भी उन्होंने कभी हिंसा का रास्ता नहीं चुना। महात्मा गांधी जी ने विभिन्न सामाजिक मुद्दों पर योगदान दिया। जेल में रहते हुए भी उन्होंने अस्पृश्यता के खिलाफ प्रयास किया, जहां उन्हें इस प्राचीन सामाजिक बुराइयों के खिलाफ भूख हड़ताल भी, भूख हड़ताल की, जिसके अनु आधुनिक समय में शोषित समुदायों के उत्थान में काफ़ी मदद मिली। उन्होंने समाज में शिक्षा, स्वच्छता, स्वास्थ्य और समानता के महत्व पर भी ज़ोर दिया। इन गुणों ने ही उन्हें एक महान आत्मा वाले व्यक्ति के रूप में परिभाषित किया है और गांधी से महात्मा बनने के के उनके परिवर्तन को परिचित ठहराया। उन्होंने कई स्वतंत्रता आंदोलन का नेतृत्व भी किया है। जिसमें भारत छोड़ो आंदोलन भी शामिल है, जो बेहद सफल रहा। उनकी मृत्यु शांति और लोकतंत्र की ताकत के लिए एक बहुत बड़ी क्षति थी, जिसमें राष्ट्र के जीवन में एक महत्वपूर्ण शून्य छोड़ दिया। गोपाल कृष्ण गोखले एक प्रमुख भारतीय राष्ट्रवादी नेता थे। उन्होंने महात्मा गांधी जी की राजनीतिक विचारधारा और नेतृत्व की दृष्टिकोण को काफ़ी प्रभावित किया। गांधी जी उन्हें अपना राजनीतिक गुरु मानते थे। महात्मा गांधी जी ने ब्रिटिश शासन से भारतीय की आज़ादी की लड़ाई में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई।
उनका जीवन अपने देश और उनके लोगों की सेवा के लिए समर्पण, समर्पित था और वे भारतीय नेतृत्व के एक अंतर्राष्ट्रीय प्रतीक बन गए। आज भी वे अपने मूल्यों और सिद्धांतों से दुनिया भर के युवकों को प्रेरित और प्रोत्साहित कर रहे हैं।